Yes, greetings of the day students, you are welcome at Taran Classes YouTube channel. <clears throat> आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ 12th क्लास का चैप्टर है इंडिगो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हर साल बोर्ड एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पुट किया जाता है। ये जो आपको वीडियो में पिक दिखाई दे रही है, कुछ फ्लावर्स दिखाई दे रहे हैं, ये इंडिगो फ्लावर्स हैं। इंडिगो का फ्लावर मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर विजुअलाइज के थ्रू आप लोग सीखोगे, लेसन को रिवाइज करोगे तो आप लोगों को याद रहेगा एंड तक, ठीक है। तो मैंने इस वीडियो में आपको सब कुछ जो भी सीन हुए हैं, जो भी इवेंट्स हुए हैं, उनकी इमेजेस डाली है कि आप लोगों को पता चले कि क्या कुछ हुआ था। ये आपको मा-, माइंड मैप दिया गया है कि किस तरह से क्या-क्या प्रोसेसिंग हुई थी, किस तरह से किसे मिले थे, राजकुमार शुक्ल है वो महात्मा गांधी को मिले थे और किस तरह से उन्होंने स्ट्रगल किया था और लास्ट में किस तरह से महात्मा गांधी ने उन पुअर पीजेंट्स को उनका हक दिलवा दिया था, ठीक है। ये माइंड मैप है, इसको ज़्यादा करने की नीड नहीं है, ये तो सिर्फ आपको बताने के लिए है। अब देखिए हम शुरू करते हैं। ये आपको प्लांट दिखाई दे रहा है, इंडिगो का प्लांट। इस पे छोटे-छोटे फूल आते हैं जिनसे इंडिगो तैयार होता है, नील तैयार होता है। देखिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स के लिए ये चैनल आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, टॉपर्स के लिए ये बहुत हेल्पफुल रहेगा। और बोर्ड एग्जाम्स में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकता है ये भी मैं आपको हर एक वीडियो में, हर एक लेसन के थ्रू आपको बताती जाऊंगी कि कहाँ से लेसन को, लेसन को कहाँ से आपको बहुत ज़्यादा डीपली पढ़ना है, ठीक है। चलिए हम देखते हैं इस लेसन का introduction. In this story Louis describes Gandhi ji struggle for the poor peasants of Champaran who were the sharecroppers with the British planters. <clears throat> They led a miserable life and were forced to grow indigo according to an agreement. They suffered a great injustice due to the landlord system in Bihar. Gandhi waged a war for about a year against their atrocities and brought justice to the poor peasants. इस स्टोरी में लुइस, जो लुइस राइटर हैं, लुइस फिशर, उन्होंने डिस्क्राइब किया है कि किस तरह से गांधी जी ने स्ट्रगल किया, किसके लिए, पीजेंट्स के लिए, जो चंपारण के पीजेंट्स थे। और वो एक एग्रीमेंट के अंडर, जिसमें एग्रीमेंट में ये होता था कि 15% लैंड पे वो लोग इंडिगो उगाएंगे और वो पूरी इंडिगो की जो खेती होगी वो ब्रिटिशर्स को देंगे। इस तरह से उनका लाइफ काफ़ी मिजरेबल हो गया था और उन लोगों के साथ बिहार में काफ़ी इनजस्टिस हो रहा था। इसीलिए गांधी जी को राजकुमार शुक्ल ने बताया और उसके अकॉर्डिंग गांधी जी को तकरीबन एक साल लगा उन पुअर पीजेंट्स को अपना हक दिलवाने के लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> इसमें करेक्टर्स बताए हुए हैं कि इस लेसन में मेन करेक्टर्स कौन कौन से हैं। राजकुमार शुक्ल है, एक शेयर क्रॉपर है जो महात्मा गांधी को चंपारण के बारे में इन्फॉर्म करने के लिए आता है कि महात्मा गांधी जी आप हमारी हेल्प कीजिए और चंपारण में हमारे साथ ये ये सब कुछ हो रहा है। ये राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी को इन्फॉर्मेशन देती हैं। चार्ल्स फ्रियर एंड्रयू, ये फॉलोवर ऑफ गांधी जी, ये एक ब्रिटिश पर्सन है जो गांधी जी के अच्छे फ्रेंड हैं, जिसमें लास्ट में राजेंद्र प्रसाद और कहते हैं ना महात्मा गांधी जी को कि चलो हम चार्ल्स एंड्रयू को अपनी तरफ मिला लेते हैं तो उनकी हेल्प से हमें जल्दी से हमारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा, बट गांधी जी ने मना कर दिया था। <clears throat> कस्तूरबा कौन है? गांधी जी की वाइफ है, जिन्होंने लास्ट में चंपारण में लेडीज़ की हेल्प की थी, उनको साफ़ सुथरे रहने के लिए, उनको कपड़े वगैरह दिलवाने के लिए और उनको उनके लिए स्टडी का प्रबंध करने के लिए। देवदास कौन है? महात्मा गांधी जी का सबसे छोटा बेटा है। इस लेसन में ये चार करेक्टर्स हैं। ये जो आपको पिक दिखाई दे रही है ये राजकुमार शुक्ल हैं, जो एक शेयर क्रॉपर हैं। वो खुद भी काफ़ी पीड़ित थे और वहाँ के लोग चंपारण में ही रहने वाले हैं ये भी, और वहाँ के लोग भी काफ़ी पीड़ित थे, इसलिए ये महात्मा गांधी के पास आते हैं कि हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दीजिए आप लोग। ये काफ़ी एक्टिव पर्सन हैं। ये देखिए राजकुमार शुक्ल आपको दिखाई दे रहे हैं फिर से। अब इस लेसन का जिस्ट देखिए, gist of the lesson. Rajkumar Shukla, a poor share cropper from Champaran wishing to meet Gandhi ji. Rajkumar Shukla illiterate, वो अनपढ़ होता है, but resolute, hence followed Gandhi ji to Lucknow, Kanpur, ये C A W N P O R E, ये कानपुर है, ठीक है, Ahmedabad, Calcutta, Patna, Muzaffarpur and then Champaran. अब वो गांधी जी के पीछे कहाँ कहाँ घूमते हैं। गांधी जी ने भी काफ़ी टाइम लगा दिया था उनके पास जाने के लिए, क्योंकि गांधी जी ने उनको कहा था कि मुझे अभी काफ़ी टाइम लगेगा, क्योंकि मैं पहले ही प्रॉमिस कर चुका हूँ कुछ लोगों से और वहाँ जाके उनसे मिलने के लिए। इसलिए वो गांधी जी का वेट करते रहते हैं। उनके साथ साथ वो पहले लखनऊ जाते हैं, फिर कानपुर जाते हैं उनके पीछे, फिर अहमदाबाद, फिर कलकत्ता, फिर पटना, मुजफ्फरपुर और बाद में फिर चंपारण पहुँचते हैं। ये काफ़ी ब्रेव पर्सन थे, वरना ब्रिटिशर्स थे से ये शेयर क्रॉपर्स काफ़ी डरते होते थे, बट ये ब्रेव थे, इसलिए ये महात्मा गांधी के पास अपनी प्रॉब्लम लेके आए थे। Servants at Rajendra Prasad residence thought Gandhi ji to be an untouchable. अब क्या हुआ कि जैसे ही राजकुमार शुक्ल और महात्मा गांधी जी राजेंद्र प्रसाद, जो कि हमारे प्रेसिडेंट भी रहे हैं, उनके घर पहुंचते हैं। अब जो राजकुमार शुक्ल है वो राजेंद्र प्रसाद के घर आमतौर पे जाया करते थे अपने प्रॉब्लम्स लेके राजेंद्र प्रसाद के पास। तो राजेंद्र प्रसाद के सर्वेंट्स को लगा कि महात्मा गांधी भी एक शेयर क्रॉपर है, ठीक है, तो उन्होंने इनको भी अनटचेबल ही समझ लिया। तो जब महात्मा गांधी ने पानी मांगा, उनके राजेंद्र प्रसाद के प्रसाद के घर एक वेल था, कुआँ था, वहाँ से जब इन्होंने पानी पीना चाहा तो उनके सर्वेंट्स ने मना कर दिया। और क्या कहा महात्मा गांधी को, कहा कि जिस बकेट से आप लोग पानी पी रहे हो, अगर आप इस बकेट से कुछ बूंदें कुएँ में गिर गई तो वो कुआँ भी हमारे लिए अपवित्र हो जाएगा। ठीक है, तो गांधी जी के साथ इस तरह का बिहेव किया गया था क्योंकि राजेंद्र प्रसाद घर पे नहीं थे और उनके सर्वेंट्स ने गांधी जी को भी एक शेयर क्रॉपर ही कंसीडर कर लिया था। उन्हें पता नहीं था कि गांधी जी कौन है। Gandhi ji considered as an untouchable because of simple living and style and wearing. अब क्यों मान लिया उन्होंने इनको अनटचेबल? क्योंकि इनकी भी ड्रेस क्या थी, बहुत सिंपल थी, शेयर क्रॉपर्स की जैसी ही थी। And due to the company of Rajkumar Shukla, दूसरा ये गए भी राजकुमार शुक्ल एक शेयर क्रॉपर्स के साथ थी। अब decided to go to Muzaffarpur first to get detailed information about Champaran share cropper. अब वहाँ से महात्मा गांधी ने क्या सोचा कि वो राजकुमार शुक्ल को लेकर के मुजफ्फरपुर चले गए, क्योंकि महात्मा गांधी किसी की कही सुनी बात पे विश्वास नहीं करते थे। तो उनको लगा कि पहले मैं मुजफ्फरपुर जाके जो बात राजकुमार शुक्ल कह रहे हैं उनके अकॉर्डिंग पूरी बात सही है या नहीं, मैं पूरी इन्फॉर्मेशन ले लूँ, कुछ प्रूफ से एक साथ इकट्ठे कर लूँ। Sent telegram to J B Kripalani and stayed in Professor Malkani's home, a government servant. वहाँ से उन्होंने जे बी कृपलानी को एक तार से मैसेज दिया, तार मीन्स टेलीग्राम से मैसेज किया और अपनी इन्फॉर्मेशन ली। और उसके बाद वो एक प्रोफेसर मलकानी के घर रुके जो कि एक गवर्नमेंट जॉब में थी। अब क्या होता है कि उस टाइम मलकानी को काफ़ी ब्रेव समझा जाता था, क्योंकि कोई भी पर्सन अगर ये होम रूल के पर्सन, होम रूल पर्सन कौन कौन थे, जैसे महात्मा गांधी हैं, ठीक है, अपने स्वराज के लिए जो लड़ रहे थे, अपने देश में अपना राज करने के लिए जो लड़ रहे थे, उन लोगों को अगर कोई अपने घर पे ठहरा लेता था तो ब्रिटिशर्स उनको पनिश करते थे। बट मलकानी जी ने अपने अपने घर पे रोक लिया। तो महात्मा गांधी ने कहा है कि ये मलकानी जी के लिए एक बहुत बड़ी बात थी कि उन्होंने मुझे इनकी होम रूल पर्सन को अपने घर रोका। ये देखिए इस बुक में, इस पिक में आप लोगों को दिखाया जा रहा है कि किस तरह से वो किस किन किन लोगों से मिले और किन किन लोगों के साथ गए। दूसरा महात्मा गांधी की सिंपल लिविंग और उनका वियरिंग सेंस दिखाया गया है। ये देखिए Indians afraid of showing sympathy to the supporters of home rule. ये मैंने पहले ही बता दिया गया है कि जो इंडियंस थे मोस्टली वो डरते थे ब्रिटिशर्स से कि कहीं ब्रिटिशर्स हमें परेशान ना करें, क्योंकि वो इंडियंस को बहुत टॉर्चर करते थे अगर उन्हें पता चलता कि ये लोग हमारे अगेंस्ट लोगों को कोई हेल्प कर रहे हैं।
The news of Gandhiji's arrival spread sharecroppers gathered in large number to meet their champion. Champion किसको बोला गया है? यहाँ महात्मा गांधी को बोला गया है, क्योंकि जैसे ही गांधी जी के आने की न्यूज़ पहुँची तो वो चंपारण के लोग महात्मा गांधी को बहुत अच्छी तरह से नहीं जानते थे, बट उनको ये लगा कि कोई साधु आया है हमारे यहाँ बाहर से जो कि हमारी हेल्प करने के लिए आया है। तो इस खुशी में कि कोई बाहर से हमारी हेल्प करने के लिए आया है, इसलिए वो लोग गांधी जी से मिलने के लिए पहुँचे, इसलिए उनको चैंपियन कहा गया है। Gandhi ji chided the Muzaffarpur lawyer for taking high fee. अब गांधी जी ने जब मुजफ्फरपुर के लॉयर्स से बात की कि आप कितनी फ़ीस लेते हो लोगों से उनका केस लड़ने के लिए, देखो पहली बात तो वो लोग परेशान थे, अपने केस लड़ने की सोचते ही नहीं थे। अगर कोई बहुत ज़्यादा तंग होता केस करने के बारे में सोचता भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, तो वहाँ के जो लॉयर्स थे वो बहुत ज़्यादा फीस लेते थे, इसलिए वो लोग परेशान थे। तो गांधी जी ने उनको चाइड किया, चाइड मीन्स होता है डांटना। तो गांधी जी ने उन लॉयर्स को डांटा कि आप लोग इंडियन से इतनी फीस ले रहे हो, मतलब आप इंडिया को फ्री करवाना ही नहीं चाहते हो। Champaran district was divided into estate owned by English people, Indians only tenants farmers. देखिए स्टेट और स्टेट में क्या फ़र्क होता है। स्टेट तो कोई भी प्रांत, जैसे राजस्थान है, हरियाणा है, पंजाब है, है ना। स्टेट होते किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी। तो जो आपका खेत है खुद का, चाहे वो दस एकड़ में है चाहे वो पाँच एकड़ में है, वो आपका स्टेट हुआ, ठीक है। होप सो आप लोग समझ गए होंगे। चंपारण डिस्ट्रिक्ट को उस, उस टाइम स्टेट्स में अलग अलग बांटा गया था, वो भी इंग्लिश लोगों का कि ये जगह मेरी है, ये जगह मेरी है। और जो इंडियन फार्मर्स होते थे उनको टेनेंट्स, किराएदारों की तरह, ठीक है, उनसे रेंट लेते थे वो लोग वहाँ खेती करने का। Landlords compelled tenants to plant 15% of their land with indigo and surrender their entire harvest as rent. तो वहाँ क्या हुआ कि उस टाइम ब्रिटिशर्स ने इंडियन फार्मर्स को ये कंपेल किया हुआ था, मजबूर किया हुआ था कि आप लोगों के पास जितनी ज़मीन है उसमें से 15% पे आप लोग इंडिगो उगाओगे और जो इंडिगो की पूरी फसल होगी वो एज अ रेंट आप लोग हमें दोगे, ठीक है। इन द मीन टाइम, उसी टाइम पे क्या हुआ, जब इंडिगो उगाने के लिए ये लोगों को फोर्स किया करते थे, जो ब्रिटिशर्स थे इंडिगो उगाने के लिए फोर्स करते थे, क्योंकि सभी देशों में इंडिया का बना हुआ इंडिगो चलता था। तो उसी टाइम में क्या हुआ कि जर्मनी ने सिंथेटिक इंडिगो बना दिया। सिंथेटिक क्या होता है? अननेचुरल इंडिगो, ठीक है। तो कुछ उन्होंने अलग अलग मटेरियल को मिला के सिंथेटिक इंडिगो बना दिया। तो उससे क्या हुआ कि Britishers landlords freed the Indian farmers from the fifteen percent arrangement but asked them to pay compensation. तभी क्या हुआ कि जो सिंथेटिक इंडिगो है वो नेचुरल इंडिगो से काफ़ी अच्छा था।
तो ब्रिटिशर्स को जब लगा कि अगर इंडियंस को पता चला तो ये तो हमें ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है, तो ये तो हमें यही इंडिगो देंगे ना। तो बट उन लोगों ने चालाकी से क्या किया कि इंडियंस को बताए बिना जैसे ही उनको पता चला कि जर्मनी में सिंथेटिक इंडिगो बन गया, तो उन्होंने किसानों को 15% जो अरेंजमेंट था ना कि आप 15% जगह पे इंडिगो उगाओगे, उससे फार्मर्स को फ्री कर दिया और उतनी जगह के जितना इंडिगो होना था उसके अकॉर्डिंग पैसा वसूलना शुरू कर दिया। उनको कहा कि हम आपसे 15% पे इंडिगो उगाने को फोर्स नहीं करेंगे, बट आप लोगों ने जिस ज़मीन पे इंडिगो उगाया है ना उसके बदले में हमें पैसा कंपनसेशन देना होगा, ठीक है। क्योंकि उनको पता था कि अब इंडिगो हमारा बिकेगा तो है नहीं, बिकेगा नहीं तो इससे अच्छा होगा कि हम इंडियंस से पैसा ही वसूल लें। मैंने साइन, कुछ लोगों ने सिग्नेचर कर दिए क्योंकि इंडियंस के पास ये न्यूज़ नहीं थी, तो उन भोले भाले इंडियंस ने उस पर साइन कर दिए। And some resisted engaged lawyers, और कुछ लोग क्या हुए कि उन लॉयर्स के साथ मिल गए जिनको पता था। एंड लैंडलॉर्ड्स हायर्ड थग्स, और तभी क्या हुआ कि लैंडलॉर्ड्स जो थे उन्होंने थग्स को हायर कर लिया। थग्स क्या होती हैं? जो ज़बरदस्ती किसी से पैसा वसूल लेती हैं, ठगों को, ठीक है, ठग्स होते हैं ठग। तो उन्होंने कुछ ठगों को हायर कर लिया कि आप लोग हमें इन फार्मर्स से पैसा वसूल के दोगे, चाहे किसी भी तरह से आप उनको फोर्स करो। तभी Gandhi ji reached Champaran, visited the secretary of the British Landlord Association to get the facts but denied as he was an outsider. तभी गांधी जी चंपारण पहुंचे। गांधी जी ने क्या किया कि उनके सेक्रेटरी से मिले, जो ब्रिटिश सेक्रेटरी थे, कि हमें आप लोग बताइए कि क्या दिक्कत है, आप लोगों को क्यों इस तरह से परेशान कर रहे हो। बट सेक्रेटरी ने गांधी जी को ये कह के मना कर दिया कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा क्योंकि आप चंपारण से, चंपारण के बाहर से हो। उन्होंने कहा कि you are an outsider. But थे तो महात्मा गांधी इंडियंस। अब राजकुमार शुक्ल गए हैं तो उन्होंने सोचा कि मैं इनकी हेल्प जरूर करूंगा। तभी क्या हुआ, Gandhi ji went to the British official commissioner who asked him to leave Tirhut. Gandhi disobeyed. Went to Motihari, the capital of Champaran, where a vast multitude greeted him, continued his investigations. तभी Gandhi ji British official commissioner के पास पहुंचे कि हमारी जो ये लेबरर्स की, पीजेंट्स की प्रॉब्लम है, इनका सोल्यूशन दीजिए। बट उस कमिश्नर ने क्या कहा गांधी जी को कि आप तिरहुत, तिरहुत एरिया का नाम है जहाँ पे उस टाइम गांधी जी थे, तो उन्होंने कहा कि आप तिरहुत को छोड़ के चले जाइए वरना हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे क्योंकि आप चंपारण के बाहर से रहने वाले हो। गांधी जी ने कहा कि मैं आपके ऑर्डर को फॉलो नहीं करूंगा, तो गांधी जी ने डिसोबे कर दिया, तिरहुत छोड़ने से मना कर दिया। तभी गांधी जी वहाँ से मोतीहारी, जो कि चंपारण की कैपिटल थी, वहाँ चले गए और वहाँ से अ वास्ट मल्टीट्यूड, मल्टीट्यूड होता है भीड़, वहाँ लोगों की काफ़ी भीड़ हुई। उन लोगों ने गांधी जी का स्वागत किया कि चलो ये हमारे साथ हैं, और गांधी जी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रखी। ये देखिए, ये भीड़ दिखाई जा रही है जो गांधी जी के साथ उस टाइम थी।
आगे देखिए, विजिटेड मेल ट्रीटेड विलेजर्स। तभी क्या हुआ कि किसी ने महात्मा गांधी जी को ये इन्फॉर्मेशन दी कि वहाँ किसी पीजेंट को पीटा जा रहा है, मेल ट्रीट, मेल ट्रीट होता है बुरा बिहेव किया जाना, कि उनके साथ बुरा बिहेव किया जा रहा है। Stopped by the police superintendent but disobey the order. But क्या हुआ, जब महात्मा गांधी वहाँ जा रहे थे तो ब्रिटिश पुलिस सुपरिटेंडेंट ने उनको मना कर दिया वहाँ जाने से, बट गांधी जी ने उनको फिर से डिसोबे किया और वो उस पर्सन के पास पहुँचे जिसको मेलट्रीट किया जा रहा था। मोतिहारी ब्लैक विद पीजेंट्स। अब मोतिहारी जो जगह है वो पीजेंट्स ने वहाँ पे वो लोग कलेक्ट हो गए सभी, क्योंकि उनको पता था कि महात्मा गांधी आ रहे हैं और वो हमारी हेल्प के बिना तो कुछ अकेले तो कर नहीं पाएंगे, इसलिए पीजेंट्स ने वहाँ महात्मा गांधी का साथ दिया कि ये लोग हमारी हेल्प के लिए आए हुए हैं। Motihari black with peasants, spontaneous demonstration, Gandhi ji released without bail, civil disobedience triumphed. वहाँ क्या हुआ कि जैसे ही महात्मा गांधी को वहाँ जेल में डालने के लिए बोला गया कि इन्होंने डिसोबे किया है, तभी मोतिहारी में लोगों ने, पीजेंट्स ने, वो इकट्ठे हो गए सभी और उन्होंने कहा कि हमें उस भीड़ को, जो भीड़ थी ना महात्मा गांधी को छोड़ने के नारे लगा रही थी, जो ब्रिटिश पुलिस है उनके द्वारा ये कंट्रोल नहीं हुई, तभी उनको महात्मा गांधी को बेल देनी पड़ी। उन्होंने कहा कि आप कुछ पैसे भर दीजिए और हम आपको बेल दे देंगे, बट महात्मा गांधी ने मना कर दिया। तो फिर ब्रिटिशर्स को महात्मा गांधी को फ्री में ही बेल देनी पड़ी। फ्री में बेल दी तो क्या हुआ कि सिविल डिसओबीडियंस की जीत हुई। सविनय अवज्ञा जो आंदोलन था कि अंग्रेजों की बात हमने नहीं मानी, अपनी बात पे अड़े रहे, उसका पालन हुआ। हाँ जी, ये तो हो गया था। इससे अगला देखिए, चंपारण मूवमेंट हुआ है जो 1917 में। ये जो एपिसोड मैं बता रही हूँ ना, ये 1917 की बात है, उसकी ये पिक दिखाई जा रही है आपको। इससे आगे देखिए, देखिए गांधी जी चंपारण सत्याग्रह। चंपारण में क्या हुआ था कि महात्मा गांधी ने ये डिसाइड किया था कि जैसे मैं जेल में जाऊंगा तो आप लोगों को, जो लॉयर्स वगैरह थे, आप लोगों को भी हमारे साथ साथ जेल में जाना है ग्रुप वाइज, ताकि ये ब्रिटिशर्स हमसे परेशान होके उनको डिसीजन लेना पड़े और वो इन पीजेंट्स के फेवर में अपना डिसीजन दें। देखिए, along with team of lawyers Gandhi travelled across the district to get first hand account of the sufferings. तो गांधी जी लॉयर्स के साथ पूरे चंपारण डिस्ट्रिक्ट में घूमते हैं और लोगों के बारे में जानते हैं कि किस तरह से उनको पीड़ित किया जा रहा था। फिर these statements was recorded under a formal system, set up basic schools to to fight illiteracy and generate awareness. तभी महात्मा गांधी ने वहाँ क्या किया कि लोगों की इलिटरेसी को हटाने के लिए वहाँ पे उन्होंने स्कूल्स को खोला कि लोगों को अवेयरनेस हो, वो जागरूक हों। Organised veteran supporters and fresh volunteers, वहाँ पे कुछ वॉलंटियर्स भी लगाए गए जो इन लोगों की सेवा के लिए तैयार थे। Organise detailed surveys, villagers could speak freely and describe atrocities. तभी लोग किस तरह से तंग थे, वो अपने अपना अपना जो डर था, जो बोल नहीं पा रहे थे, उनको भी इस तरह से सर्वे किया गया कि वो अपनी पूरी प्रॉब्लम्स महात्मा गांधी को बता सकें। Led clean up of villages, buildings of schools and hospitals. वहाँ सफाई के बारे में महात्मा गांधी ने सभी लोगों को बताया, कुछ बिल्डिंग्स बनवाई। And encourage villagers to end purdah, untouchability and suppression of women. तभी क्या हुआ कि वहाँ लोगों को एनकरेज किया किसके लिए कि पर्दा प्रथा, जो घूंघट निकालने की प्रथा थी उसको हटाया जाए और अनटचेबिलिटी को हटाया जाए और जो वीमेंस हैं उनको प्रेशराइज नहीं किया जाए। ये महात्मा गांधी और उनकी वाइफ की पिक है। तभी क्या हुआ कि इस पूरे इवेंट्स में Gandhi agree to 25% refund by the land owners, it symbolize the surrender to the of the prestige. तभी जो ये सर्वेंट्स थे वो 15% की डिमांड कर रहे थे, बट ये फर्स्ट टाइम था कि जब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट किसी ने आवाज़ उठाई थी तो महात्मा गांधी ने कहा कि चलो कोई बात नहीं, 15% अगर 25% भी ये रिफंड कर रहे हैं लैंड लैंड ऑनर्स जो हैं, फिर भी ये हमारी बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि आज तक जो इंडियन पीजेंट्स हैं उनके उनमें आवाज़ उठाने का बहुत बड़ा डर था। वो इतने करेजियस नहीं थे कि वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ आवाज़ उठा पाएँ। सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों के मन से डर निकला है। हमारे लिए 25% या 30% या 15% कोई मायने नहीं रखता। सबसे बड़ी जीत हमारी ये है कि लोगों के मन से ब्रिटिशर्स से जो डर था वो निकल गया। Gandhi ji worked hard towards social economic reforms, alleviated their distress, aided by his wife Mahadev Desai और नरहरि पारेख। अभी इन लोगों की हेल्प से महात्मा गांधी ने वहाँ काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट किया, रिफॉर्म्स किए। Gandhi ji taught a lesson of self reliance not by seeking help of an English man Mister Andrew. तभी गांधी जी ने उन लॉयर्स को जो राजेंद्र प्रसाद और जो बाकी लॉयर्स थे वो महात्मा गांधी जी को कह रहे थे ना कि चलो अपनी हेल्प ले लेते हैं एंड्रयू की, हमें जल्दी सोल्यूशन मिल जाएगा। तभी महात्मा गांधी ने उनको कहा कि नहीं, we will be self reliance, हम सेल्फ डिपेंडेंट बनेंगे, हम किसी इंग्लिश मैन की हेल्प नहीं लेंगे, चाहे वो मेरा दोस्त है, अगर हम उनकी हेल्प लेंगे तो ये हमारे शान के खिलाफ होगा कि क्या हम इंडियंस उनकी हेल्प के बिना कुछ नहीं कर सकते। तो महात्मा गांधी ने मिस्टर एंड्रयू की हेल्प लेने से मना कर दिया। अब ये चंपारण सत्याग्रह की कुछ पिक्स आपको दिखाई जा रही हैं। ये पिक्स को यूज़ मैंने इसलिए किया है कि आप लोगों को याद रहे, ठीक है। कहते हैं कि सुनने से ज़्यादा अगर हम देख लें तो वो चीज़ हमें ज़्यादा अच्छी तरह से याद रहती है। लेसन इन सेल्फ रिलायंस, ये तो आपका सिंपल है, आप लोग देख लीजिएगा इस पिक में जिस पे मैंने सर्कल किया है ना वो मिस्टर एंड्रयू हैं, ठीक है। उनके बारे में ये दिखाया कि किस तरह से उन लोगों ने कहा था कि मिस्टर एंड्रयू एंड्रयू की हम हेल्प ले लेते हैं और महात्मा गांधी ने मना किया था, ठीक है।
आगे देखिए, इसमें ये राजेंद्र प्रसाद जी दिखाए हुए हैं, इधर महात्मा गांधी जी हैं, ऊपर राजकुमार शुक्ल हैं। ठीक है, यहीं पे आपका लेसन कंप्लीट होता है। लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपको इस लेसन में किसी भी तरह का कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो। और मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight double four zero double eight double six eight six. अगर आप लोग इसके नोट्स लेना चाहते हो तो आप लोग मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। Thank you and have a nice day.